हेलो नमस्ते जी, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। और आज मैं गई थी मार्केट।
और सुबह सबसे पहले उठते ही मैं करती हूँ घर में साफ़ सफाई करने के बाद, मतलब झाड़ू पोछा लगाने के बाद जहाँ मंदिर है वहाँ पे, उसके बाद मैं नहा के पूजा कर लेती हूँ, कपड़े वगैरह धो देती हूँ। और क्योंकि पायल सोई रहती है तो तब तक क्लीनिंग तो होती नहीं है, मतलब बेड बनाना ये करना। तो आज चादर गंदी हो रही थी तो इसलिए मैं चादर चेंज कर रही हूँ। और ये काम मैं रेनू के आने से पहले ही निपटा देती हूँ सारा, जो भी बेड वगैरह बनाना होता है, क्योंकि फिर वो आके झाड़ू पोछा कर लेती है। और उसके साथ साथ जब वो झाड़ू पोछा करना शुरू कर दिया तो, तो मैं डस्टिंग भी कर देती हूँ। आज तो मैंने डस्टिंग भी उसके आने से पहले ही कर दी थी, तो और कुछ रह गई थी तो वो उसके साथ साथ बाद में करी है। अभी तो फ़िलहाल मैंने बेड पे ये चादर बिछा दी और ये चादर बहुत बड़ी है, मतलब इतनी कि एक साइड में एक बेड और लगा दो, ऐसा सिंगल वाला, ये उस पर भी आ जाएगी, इतनी बड़ी चादर है। अभी मैं साथ साथ डस्टिंग भी कर रही हूँ। और अभी टाइम ऐसा नौ बजे रहे होंगे, क्योंकि आज मैं वैसे भी थोड़ी जल्दी उठ गई थी, जल्दी नहा धोना हो गया। कपड़े भी आज तीन चार दिन के हो गए थे, क्योंकि कल थी एकादशी और एकादशी में हमारे यहाँ कपड़े नहीं धोते हैं, तो इसलिए मैंने कल कपड़े नहीं धोए थे और परसों भी नहीं धोए थे, तो तीन दिन के कपड़े हो रहे थे। जैसे सब लोगों के यहाँ अमावस्या होती है तो हमारे लिए, हमारे यहाँ अमावस्या नहीं करके हम एकादशी करते हैं। एकादशी वाले दिन देवताओं की जोत होती है, तो मैं आपको दिखाऊंगी इसी वीडियो में कि जोत कैसे करते हैं हम। और ये बीच में अथर्व भी आ गया था। आप सोच रहे होंगे अथर्व कैसे रोज़ आ जाता है, तो अभी सौरभ आया हुआ है, गुड्डन के पेपर चल रहे हैं तो सौरभ आया हुआ है, तो वो उसको ले आता है कभी कभी घुमाने के लिए इधर। तो मैं डस्टिंग कर रही थी, वो मेरे साथ साथ कह रहा था मैं लगा दूँ, तो हम दोनों नानी और बेटा मिलके कर रहे हैं डस्टिंग। पूरे घर में क्लीनिंग चल रही है दबा के। और अभी मैंने एकादशी की पूजा कैसे की है या हम कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखाऊंगी इसी वीडियो में, आप देखते रहिए। और अथर्व ने सारे में कोलिन लगा दिया तो मैं क्लीन कर रही हूँ, जहाँ जहाँ वो कोलिन लगा रहा है, बच्चा है वो भी खुश हो रहा है। और अभी अथर्व तो चला गया था, उसके बाद मैं बाहर जीने में जो फ़ोटो वगैरह या फ्रेम लगे हुए हैं इन पे भी डस्टिंग कर रही थी। और आज मेरे को मार्केट भी जाना है, देखती हूँ क्या क्या लेके आऊँगी, आपको दिखाऊंगी जो भी लेके आऊँगी, तो आप वीडियो में एंड तक बने रहना। और ये जिन्ने की डस्टिंग रोज़ तो मैं नहीं करती हूँ, लेकिन वीकली ज़रूर करती हूँ, मतलब छः सात दिन में एक बार कर दो तो भी चल जाता है। अगर ज़्यादा धूल उड़ रही है बाहर, अब तो बारिश का मौसम तो धूल थोड़ी कम उड़ती है, और जब डस्टिंग करने लगते हैं ना फिर तो पूरे घर में ही और डस्टिंग करने के बाद फिर मैं चली गई थी मार्केट, क्योंकि बाकी काम तो सारा निकल हो गया था तो मैं मार्केट गई थी। अब मार्केट से आने के बाद मैं सबसे पहले ऊपर ही आई हूँ, क्योंकि कपड़े सूख रहे थे और जो मैंने चादरें वगैरह उतारी हैं वो मैंने नहीं धोई हैं, क्योंकि मैंने मशीन नहीं लगाई थी। ये मैंने सब हाथ से ही धो दिए थे, क्योंकि मेरे और पायल के ही थे पहनने के, तीन तीन जोड़ी हो रखे थे, तो मैंने मशीन तो लगाई नहीं थी, बस हाथ से ही धो दिए थे। तो अब मशीन देखती हूँ, कल या परसों लगाऊंगी, तब चादरें धुलेंगी।
भयंकर गर्मी हो रही है बहुत।
और सौरभ अपने लिए पिज़्ज़ा लाया होगा तो वो पायल के लिए भी दे गया है पिज़्ज़ा। अभी मार्केट से आए थे ना, तो गुड्डन ने उसे बोला होगा उसे पिज़्ज़ा खाना होगा, तो वो पायल के लिए भी दे गया एक ये पर्सनल वाला पिज़्ज़ा कि पायल भी खा लेगी। और मैं भी खा लेती हूँ, ऐसी कोई नहीं है। कभी-कभी अगर पतला सा बनाओ, जो ज़्यादा मैदा वाला होता है वो तो मुझसे नहीं खाया जाता, लेकिन थोड़ा बहुत खा लेती हूँ। जैसे पूरा पीस नहीं खाती तो आधा पीस खा लिया, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं खाती, तो खा लेती हूँ कभी-कभी। तो थोड़ा सा मैंने भी खाया और पायल ने भी खाया। मैं पायल के इस पे पिज़्ज़ा पे सॉस डाल रही थी। इसके बाद मैं कर रही हूँ सारे कपड़े उतार के लाई थी ना, उनकी तह बना रही हूँ, क्योंकि जब मैं उतार के लेके आई तभी तभी सौरभ पिज़्ज़ा दे गया था, तो इसलिए वो काम बीच में रुक गया मेरा। और तो अब मैं पहले कपड़ों की तह बना के इन पे प्रेस व्रेस करके रख दूँगी, तब आपको दिखाऊंगी कि मैं क्या लेके आई हूँ और किस लिए गई थी मार्केट। तो पहले मैं कपड़ों की तह बना देती हूँ सारों की। और काम कितना भी कम कम हो घर में बहुत हो जाता है, आप सब तो समझते ही हैं क्योंकि कितना काम होता है। देखो तह तो सारे कपड़ों की बन प्रेस कर रही हूँ। और रोज़ के रोज़ हो जाते हैं ना कपड़े तो आसान होता है, अगर जुड़ जाते हैं ना कई दिन के लगातार तो फिर बस वो ढेर ही लगता चला जाता है। और मेरी ये गंदी आदत है, जब तक मेरे कपड़े प्रेस नहीं होते ना मैं उन्हें अलमारी में नहीं रखती, क्योंकि अगर एक बार अलमारी में कपड़े रख दिए तो फिर वो प्रेस के लिए नहीं निकलते, फिर वो तभी याद आते हैं जब पहनने होते हैं। तो इससे ना प्रेस करके रखो तो उसमें ना फिर आपको दिक्कत नहीं होती। ये रहता है भाई प्रेस हुए हुए रखे हैं, निकालो और पहन लो। नहीं तो जब कहीं कई बार ऐसा हो कि कोई कपड़ा चाहिए और उस पर प्रेस नहीं हुई तो बड़ी मुसीबत हो जाती है। तो तीन सूट मेरे थे और एक कुर्ती पायल की थी जो मुझे प्रेस करनी थी, तो मैंने अभी साथ के साथ ही प्रेस कर दिए हैं सारे।
और बस अब प्रेस ख़त्म होने वाली है, क्योंकि ज़्यादा कपड़े तो थे नहीं, बस ये पायल की एक कुर्ती बची है, इस पर भी मैं प्रेस करके अभी आपको दिखाती हूँ कि मैं मार्केट से क्या लेके आई हूँ। और फिर आप बताना आपको कैसे लगा मेरा सामान जो मैं लेके आई हूँ। अगर पसंद आए तो बताना ज़रूर कि कैसा लगा है एक बार, और रेट में भी कैसा लगा है वो भी बताना आप मेरे को। तो चलिए देख लेते हैं सामान को।
लेके आई हूँ थोड़ा सा सामान मार्केट से। अभी तो पहले मैंने प्रेस व्रेस करके कपड़े लगा दिए हैं, काम भी कर रही हूँ साथ साथ, ऐसा ही नहीं है बाजार घूम रही हूँ। और क्या लेके आई दिखाऊँ, गिर गई नीचे कुर्ती, देखो ये कुर्ती लेके आई हूँ अपने लिए।
इतना बड़ा।
लेने तो कुछ और गई थी, मुझे पसंद आ गई तो मैं ले आई। एक ये है और एक ये है, येलो और वाइट कलर में है,
लेमन येलो,
लेमन कलर है, लेमन, ठीक है। तो ये दो कुर्ती लाई हूँ बस, ठीक है। और ये मैंने कपड़ा लिया है चिकन का, चिकनकारी है ये, इससे मैं प्लाजो बनाऊंगी इन दोनों कुर्तियों के लिए।
चिकनकारी कपड़ा। बस।
पहले काम किया घर का, फिर बाजार गई, वापस आके फिर कपड़े वपड़े उतार के लाई, प्रेस करे, और किचन का भी थोड़ा सा सामान लाई हूँ, अभी दिखाती हूँ आपको क्या लाई हूँ। चलिए देख लेते हैं।
ये सामान लाई हूँ, मेरे को थोड़े से लड्डू बनाने हैं तो उसी का ये सामान है।
ये जो सामान लेके आई हूँ इससे मैं बनाने वाली हूँ लड्डू, क्योंकि उनका आना हो रहा है किसी काम की वजह से इधर, तो मैंने सोचा वो जन्माष्टमी फिर आएंगे नहीं, तो मैंने सोचा बेसन के लड्डू बना के दे देती हूँ, क्योंकि मावे की चीज़ बहुत जल्दी ख़राब हो जाती है। अब वो जब भी आते हैं ना मैं बना के दे ही देती हूँ। तो बस ये इसीलिए लाई हूँ सामान, थोड़े से ड्राई फ्रूट वगैरह ख़त्म हो रखे थे तो इसलिए मैं चलो ले आती हूँ। और मुझे कुछ और काम था बाजार में, गुड्डन का जन्मदिन गया है अभी, तो उस पर कुछ नहीं दिया था मैंने, क्योंकि गुड्डन बच्चों को हर बार कुछ ना कुछ देती है, तो ऐसा अच्छा नहीं लगता कि भाई एक तरफ से ही होता रहे। तो उसके लिए भी कुछ लाई थी, तो वो तो मैंने उसको दे दिया। कुछ क्या लाई थी उसके लिए भी एक कुर्ती लेके आई हूँ, तो एक कुर्ती उसको दे दिया, फिर मैं दो कुर्ती अपने लिए ले आई, मुझे अच्छी लगी और ज़्यादा महंगी नहीं है, थ्री फिफ्टी की है एक, थ्री फिफ्टी थ्री फिफ्टी की दोनों है, सेवन हंड्रेड की है।
तो बस यही था आज का व्लॉग। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करें और channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, और लड्डू बनाऊंगी तो आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी नेक्स्ट वीडियो में।